एक तरफ गर्मी का मौसम है, लेकिन उसके बाद भी चुनावी तपिश इतनी बढ़ी हुई है कि आ, हम बता नहीं सकते हैं। सारे दल के लोग गांव दूर दराज के जो गांव हैं वहां भी निकले हुए हैं। आ, आज इसी क्रम में हमारी टीम निकली है आपको दुरौंधा विधानसभा क्षेत्र के एक सुदूर गांव में। आप देखिए कि पूरा गांव का माहौल है और इसी गांव के माहौल में हमारे साथ मौजूद हैं एनडीए के प्रत्याशी कविता सिंह के पति, जो पूरे दल बल के साथ वो निकले हुए हैं चुनाव प्रचार में। अजय जी, कैसा लग रहा है गांव? हालांकि ये तो आपका पहले से क्षेत्र है, दुरौंधा विधानसभा क्षेत्र है आपका, जाना पहचाना इलाका है, कैसा सपोर्ट मिल रहा है यहाँ पे?
यहाँ ये गोरौली गांव है, यहाँ तो पहले से हम लोग एमएलए हैं। यहाँ के लोगों में अति उत्साह है कि हमारा, हमारी जो है एमएलए अब एमपी बनेगी और इसके लेकर के लोगों में खासे तरह के उत्साह दिख रहा है कि अब हम लोग पूरे सिवान को विकास करेंगे। दरौंदा में जो विकास की है यहाँ के माननीय विधायक जी, तो अब पूरे सिवान का विकास होगा, उसका आशीर्वाद हम सबको मिलेगा, दरौंदा वासी को खास करके मिलेगा। इसलिए उत्साहित है यहाँ के लोग और पूरे मूड मेकअप करके बैठे हैं।
जैसे जैसे 12 तारीख जो मतदान की तिथि है वो नज़दीक आती जा रही है, लेकिन आ, ये भी देखा जा रहा है कि इसके साथ साथ राजनीतिक तापमान भी बढ़ता जा रहा है और बढ़ता जा रहा है, आरोप प्रत्यारोप का दौर भी बढ़ता जा रहा है। आ, आपकी जो विपक्ष में है वो कहते हैं कि दुरौंधा का जो विकास का मॉडल है वो समझ में नहीं आ रहा है, वो दिखाई नहीं दे रहा है। आ, अब इसका क्या जवाब आप देंगे?
हमने देखिए दरौंदा विधानसभा क्षेत्र में शिक्षा के क्षेत्र में हमने यहाँ के लोगों का स्तर उठाया है। यहाँ हम पॉलिटेक्निक कॉलेज बनवाए हैं जो चालू हो चुका है, मेहंदार के बगल में बाउंड्री में पॉलिटेक्निक कॉलेज बना है। उसके बाद हमने दो दो आईटीआई, महिला और जेंट्स आईटीआई उजाई में बनवाया है। एक केंद्रीय विद्यालय भी बनवाया है हमने, एक अनुमंडल हॉस्पिटल जो मॉडल हॉस्पिटल बनवाया है हम लोगों ने, एएनएम जेएनएम कॉलेज हम लोगों ने बनवाया है और छात्रावास बन रहा है। महिला छात्रावास हमने उजाई में बनवाया है, महिला छात्रावास हमने सहुली में बनवाया है। दरौंदा के हॉस्पिटल को हमने सामुदायिक हॉस्पिटल, बढ़िया हॉस्पिटल बनवाया है। फिर से हसनपुरा में एक मॉडल हॉस्पिटल बनवाया है हम लोगों ने। देहात रूरल एरिया में एक नंदामुड़ा में हॉस्पिटल बन रहा है तीस बेड का। फिर चैनपुर हॉस्पिटल का हम लोगों ने जीर्णोद्धार का, मैंने नया हॉस्पिटल बनाने का प्रस्ताव रख लिया है। इस तरह का विकास किया, हर गांव को पिच रोड से जोड़ दिया हमने, हर गांव में बिजली पहुंचा दिया, हर खेत को बिजली पहुंचा दिया है, हर घर में शौचालय बनवाया है। इस तरह के विकास हुआ है। अब कौन सा मॉडल विकास किसको नहीं दिखाई देता है, और जिनको नहीं दिखाई देता उनको तो कभी विकास किए नहीं तो विकास दिखाई बता दे कोई जो एक विधानसभा क्षेत्र में शहाबुद्दीन के पंद्रह शासन, पंद्रह साल के शासन काल में क्या किया है शहाबुद्दीन ने। एक भी आईटीआई कॉलेज खुलवाया हो, एक भी पॉलिटेक्निक कॉलेज सरकारी खुलवाया हो, एक भी जो है कोई बड़ा सा हॉस्पिटल बनवाए हो? ये कौन सा विकास करवाया है पंद्रह साल के शासनकाल में? हम लोगों ने तो महज आठ साल में इतने विकास करके दिखाया है और एक दरौंदा विधानसभा में किया है। पूरे सिवान जिला में जिस दिन समय मिलेगा और जनता का आशीर्वाद मिलेगा तो पूरे सिवान जिला को मॉडल जिला बनाएँगे। और राजेंद्र बाबू का जो विचार रहा है, राजेंद्र बाबू और द्रोणाचार्य की धरती रही है, ये खोई हुई गौरव को हम लोग वापस लाएँगे और शहाबुद्दीन का सिवान को मिटाएँगे और इस उस कलंक से धोएँगे सिवान को, जो बदनाम सिवान हो गया है, कलंकित सिवान हो गया है, उसको धो करके हम राजेंद्र बाबू के सिवान बनाएँगे, द्रोणाचार्य के सिवान।
ये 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 शहाबुद्दीन का सिवान क्या है? है कभी हमारी पहचान राजेंद्र बाबू से होती थी, ये शहाबुद्दीन का सिवान क्या है?
शहाबुद्दीन का सिवान है कि सिवान के नाम रखते ही शहाबुद्दीन का नाम आ जाता है और शहाबुद्दीन का नाम आता है तो लोग कांप उठते हैं। यहाँ के लोग जो पंद्रह साल पहले भाड़ा भागते थे, सिवान जाते थे तो भाड़ा भी भागते थे, उनके घर की माता भाड़ा भागती थी कि हमारा बेटा सुरक्षित आ जाए। वही सिवान था, दहशत का सिवान था और हमारे यहाँ लोगों की ज़मीन हड़प ली जाती थी। हमारे यहाँ यहाँ जो आदरणीय है, पूजनीय ब्राह्मण समाज है, उनको नंगा मारा जाता था, नंगे मार करके और रोड पर छोड़ दिया जाता था नंगा। हमारे दलित समाज के लोगों को काटा जाता था, हमारे जादव भाइयों को दस दस लोगों को काटा जाता था। वही सिवान और उस सिवान को देख करके लोग कांप जाता है आज कि वो शहाबुद्दीन का सिवान फिर आएगा और फिर लोग वैसा ही हत्या होगी, फिर वैसा ही रोड पर लोग मारे जाएँगे, दलितों को मारी जाएगी और हमारे यादव समाज के लोगों को काटा जाएगा। और ऐसा कोई नहीं हमारे समाज के जिनको वो मारा नहीं, काटा नहीं, चमनी में झुकवाया नहीं। और दिन दहाड़े गोली चंद्रशेखर, जो चंद्रशेखर कुशवाहा जी थे, आज स्टैचू बना है। चंद्रशेखर कुशवाहा जी को कौन मरवाया? ओमकार मल जी बनिया समाज के लोग थे, बड़े लीडर थे जिनके यहाँ आडवाणी जी आते थे, उनको गोलियों से छलनी करवाया। ये सिवान फिर जनता नहीं बनने देगी यहाँ, और यहाँ की जनता वैसी सजग है, चौकीदारी कर रही है वोट को लाठी लेकर के, ये एक भी वोट उस कलंकित को, दुष्कर्मी को और वो जो है आतताई को न मिले, क्योंकि उस आतताई को अगर एक भी वोट मिलेगा तो वो जीतेगी और जीत करके जाएगी, अपने पति को जेल से निकाल के लाएगी और फिर सिवान में वही माहौल बनेगा जिससे लोग माताएँ और बहनें जो है अपने बेटा को वापसी के लिए भारा भागने शुरू कर देगी। वो दिन जनता यहाँ के आने नहीं देगी।
अजय जी, दस साल तक बीजेपी का यहाँ शासन रहा है, उनके सांसद रहे हैं, क्या ये बदलाव हुआ है या अब भी वो आतंक कायम है?
देखिए, शासन हमारे दस साल के जो ओम प्रकाश जी सांसद रहे हैं, उस समय बहुत सारा कंट्रोल हुआ है, क्राइम कंट्रोल हुआ है, विकास हुआ है और सांसद साहब का कार्यकाल बहुत ही अच्छा रहा है। इनके कार्यकाल में शहाबुद्दीन की नकेल कसी गई है और वह आज तिहाड़ में हाँफ रहा है। वही तो शासनकाल है जिसके वजह से वो आज तिहाड़ में हाँफ रहा है।
लेकिन इन सब के बावजूद अगर आपकी बातें सब कुछ सही है, विकास हुआ है, क्राइम कंट्रोल हुआ है, लेकिन जब नंबर देने की बात आती है तो भाजपा के जिला अध्यक्ष मनोज सिंह सौ में से दस नंबर देते हैं और सांसद ओम प्रकाश यादव को, अपने ही सांसद को। ये फार्मूला समझ में नहीं आता है।
उनकी अपनी बात होगी, उनका अपना बात होगा। विकास सिवान की जनता जानती है कि कितना विकास हुआ है। सिवान में गांव-गांव को पिच रोड से जोड़ा गया, हर गांव को बिजली दिया गया। पूरे सिवान की बात मैं करता हूँ और पूरे सिवान के गांवों को, लमसम गांवों को पिच रोड से जोड़ दिया गया। पूरे सिवान के खेतों में बिजली पहुंचाई गई है, गांवों में बिजली पहुंचाई गई है। ये तो विकास नहीं है तो क्या है। और क्राइम कंट्रोल हुआ, आराम से 12 बजे रात को लोग आते हैं और जाते हैं, कोई पूछने वाला है अभी किसी, कोई किसी की हिम्मत है हाँ आंख दिखा दे। यही तो माहौल बदला है और माहौल बदलने के लिए और माहौल को ये बरकरार रखने के लिए जब यहाँ की जनता सजग रहेगी और आदरणीय नीतीश कुमार जी, आदरणीय नीतीश कुमार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी पर भरोसा जताते रहेगी तो यह माहौल कायम रहेगा। नहीं तो वो दिन दूर नहीं जब फिर वह दहशत का दिन आ जाए और फिर वह गुंडों का दिन आ जाए जो रात में चलना दुर्भार हो जाए, दिन में चलना दुर्भार हो जाए, वो दिन आने में देर नहीं लगेगा।
अजय जी, 2014 में, 2014 के चुनाव में और 19 के चुनाव में उस समय मोदी जी की लहर थी, वो क्या दिखाई दे रहा है आपको कि इस बार क्या है?
उससे ज़्यादा लहर है इस बार। मोदी जी की जो लहर थी उस लहर में और जो है बढ़ोतरी हुई है और जो लोग नहीं उस समय वोट किए थे वो लोग भी वोट कर रहे हैं इस बार। और माले का जो वोट था वो माले के बनावटी कैंडिडेट को देख करके माले का भी वोट शिफ्ट कर गया हम लोग के नीतीश जी के साथ और आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के साथ, रामविलास पासवान जी के साथ। ये जो हमारा गठबंधन है, एनडीए गठबंधन, इसमें सभी जाति बिरादरी के लोग इस गठबंधन से खुश हैं और इस गठबंधन को वोट कर रहे हैं। आप देखिएगा तेईस तारीख को सबसे लंबा मार्जिन में यहाँ से जीत होगी सिवान में, जो 2014 के चुनाव था उससे भी ज़्यादा मार्जिन से यहाँ की जीत होगी।
सरकार आपकी बनेगी या फिर विपक्ष हावी होगा?
नहीं नहीं, सरकार तो नरेंद्र मोदी जी प्रधानमंत्री बन चुके हैं। एक कोरम है जो तेईस तारीख को पता चल जाएगा। और
जिसकी झलक कल कल बनारस में दिखाई दी।
तो बनारस में तो दिखाई दिया जो रोड पर जनता को मतलब ये इतनी भीड़ थी, वो सामने दिख रहा था कि नरेंद्र मोदी जी प्रधानमंत्री बन गए।
ऐतिहासिक ऐतिहासिक भीड़ था।
ऐतिहासिक भीड़ था, उस तरह का भीड़ कभी भूतो न भविष्य थी, कोई कभी देखा नहीं है। इसलिए साबित हो गया कि नरेंद्र मोदी जी प्रधानमंत्री बन गए।
चलिए, आपने देखा कि अजय सिंह जी से हमारी कई कई मुद्दे पे बात हुई, चाहे वो लोकल सिवान का मुद्दा हो या फिर आ, नेशनल मुद्दा हो, और जिस तरह से चुनाव पर उन्होंने ये साफ शब्दों में कहा कि उस समय 2014 में लहर थी, लेकिन इस समय लहर से भी बहुत आगे है, और जिसकी बानगी आ, कल बनारस के उस भीड़ में दिखाई दी थी। और वाकई अगर इस तरह की भीड़ अगर मोदी जी के साथ है तो सरकार भी बननी लगभग तय है। और एक चीज़ सबसे बड़ी बात है, चर्चा का हर जगह ये विषय है कि भाई आ, दो बारात है, एक में बाराती जो बारात है उसका दूल्हा है, लेकिन दूसरे बारात का दूल्हा नहीं है। ये कई जगह हम लोग जब बात कर रहे हैं तो इस तरह के लोग बात करते हैं। तो देखना ये है कि आने वाले समय में चुनाव का जो रुख है वो तेईस तारीख को जनता आ, क्या फैसला लेती है। लेकिन जिस तरह से आ, सिवान के विकास को लेकर के अजय जी ने एक मॉडल अपना पेश किया और बताया कि किस तरह लगातार तीन बार से वो दरौंदा विधानसभा के विधायक रहे हुए हैं और जिस तरह से उन्होंने काम किया है उसी का नतीजा है कि आज आ, उन वहाँ की जनता अपने विधायक को सांसद के रूप में देखना चाहती है। अब देखना है कि 12 तारीख को जनता क्या फैसला लेती है। कैमरामैन नजर आलम के साथ कैलाश कुमार, ATN LIVE, सिवान। पर हो सही बात है।
चले के।